ओम श्री गम गणपत्ये नमः। आइए सुनते हैं वैशाख मास की गणेश जी की कहानी। ऐसा माना जाता है कि अगर वैशाख मास की कथा को, वैशाख मास महात्म्य कथा को या वैशाख मास के व्रत को गणेश जी की इस कथा को सुने बिना किया जाए तो व्रत या पूजा करने वाले को उसका फल नहीं मिलता, बल्कि व्रत और पूजा का फल तपसी लपसी को चला जाता है। इसीलिए वैशाख मास का व्रत करने वाले या महात्म्य सुनने वाले को सबसे पहले गणेश जी की इस कथा को जरूर सुनना चाहिए। पुराने समय में रंती देव नाम के एक राजा थे। उनके राज्य में एक ब्राह्मण रहते थे जिनका नाम धर्मकेतु था। ब्राह्मण धर्मकेतु की दो पत्नियां थीं। एक का नाम सुशीला था और दूसरी का नाम चंचला था। दोनों पत्नियों के विचारों और व्यवहार में बहुत अंतर था। सुशीला धार्मिक स्वभाव की थी, उपवास पूजा पाठ करती रहती। इसके विपरीत चंचला को उपवास या पूजा से कोई लेना देना ही नहीं था। कुछ दिनों बाद धर्मकेतु की दोनों पत्नियों के बच्चे हुए। सुशीला की एक पुत्री हुई, जबकि चंचला ने एक पुत्र को जन्म दिया। चंचला सुशीला से कहती रहती, सुशीला तुम इतना व्रत उपवास करती हो, उपवास कर करके तुमने अपना शरीर सुखा लिया है, फिर भी तुम्हारे यहाँ लड़की पैदा हुई। मैंने तो कोई उपवास या पूजा भी नहीं की, फिर भी देखो मेरे यहाँ एक बेटा हुआ। कुछ दिनों तक सुशीला चंचला के ताने सुनती रही, लेकिन जब यह सब बहुत ज़्यादा हो गया और उससे सहन ना हुआ तो उसे बहुत दुख हुआ। उसने गणेश जी की पूजा की और उनसे प्रार्थना की और उन अपनी भावना को गणेश जी के साथ साझा किया और अधिक कठिन और हृदय से पूजा करना शुरू कर दिया। गणेश जी सुशीला की इस पूजा से बहुत प्रसन्न हुए। उनकी कृपा से सुशीला की पुत्री जब भी अपने मुख से बोलती तब उसके मुख से बहुमूल्य मोती और मूंगे गिरने लगते। कुछ दिनों बाद सुशीला ने भी एक सुंदर पुत्र को जन्म दिया। सुशीला की कड़ी तपस्या से उसका सौभाग्य जाग गया। इससे चंचला के हृदय में ईर्ष्या होने लगी। उसने सुशीला की बेटी को कुएं में गिरा दिया, लेकिन सुशीला को तो विनायक गणेश जी का आशीर्वाद प्राप्त था। उसकी बेटी को कुछ भी नहीं हुआ और वह कुएं से सुरक्षित निकल गई। उनकी हर विघ्न से रक्षा गणेश जी महाराज ने की। विघ्नहर्ता गणेश जी ने जैसे दोनों माँ बेटी की रक्षा की, उनके सभी विघ्न हरे, वैसे ही हमारे भी हरे और इस कथा को सुनने वाले सबके हरे। बोलिए गणेश जी महाराज की जय।